दोस्तों, ताजी और हरी सब्जियों का सेवन करना तो हमारे लिए सभी मौसम में लाभदायक होता है, लेकिन गर्मियों के मौसम में कौन सी सब्जी का सेवन करना चाहिए जो हमें गर्मी से होने वाले नुकसान से बचाए और शरीर को ठंडा रखने में मदद करे। तो आज हम आपको गर्मियों में खाने के लिए 10 सेहतमंद सब्जियों के बारे में बताएंगे जो शायद ही आपको पता होगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, सब्जियों में कई प्रकार के विटामिन्स और पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर के लिए आवश्यक होते हैं। इसके अलावा सूरज की तेज धूप शरीर को अंदर तक झुलसा देती है, इसलिए आपको समर सीजन में उन सब्जियों का सेवन करना बहुत ज़रूरी होता है जो आपके शरीर में पानी की कमी को दूर करके आपको हाइड्रेट रखने में मदद करे। गर्मी का मौसम आते ही कई प्रकार की बीमारियां हमें घेर लेती हैं। इसमें आपको कब्ज और पेट दर्द की समस्या का सामना भी करना पड़ता है। आइए जानते हैं कि आपको गर्मियों में कौन-कौन सी सब्जियों का सेवन करना चाहिए, लेकिन उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों, लौकी का सेवन करना गर्मियों में बहुत फायदेमंद माना गया है। इसमें पर्याप्त मात्रा में पानी पाया जाता है जो आपके शरीर को हाइड्रेट रखने में मदद करता है। कई बार मौसम में बदलाव होते ही उल्टी, दस्त, बुखार के कारण शरीर में पानी की कमी हो जाती है। इसके लिए आप लौकी के जूस का सेवन भी कर सकते हैं और लौकी की सब्जी का सेवन आपको अपच और एसिडिटी की परेशानी से बचा सकती है। सभी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक की तासीर भी ठंडी होती है। ठंडी तासीर के कारण गर्मियों में पालक की सब्जी खाना अधिक फायदेमंद होता है। पालक आयरन के अलावा vitamin A, B, C, minerals, calcium, magnesium, iron और फाइटोन्यूट्रिएंट का अच्छा स्रोत होता है। पालक खाने से स्वास्थ्य को कई प्रकार के फायदे होते हैं, इसलिए गर्मियों के मौसम में पालक की सब्जी का सेवन करना आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। आप भी गर्मी के मौसम में सब्जी के रूप में कद्दू का सेवन कर सकते हैं। कद्दू का विशेष रूप से मीठे व्यंजन बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। कद्दू में विटामिन ए की उच्च मात्रा होती है जो आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में सहायक होता है। इसके अलावा कद्दू में एंटीऑक्सीडेंट, बीटा कैरोटीन और अन्य खनिज पदार्थ भी होते हैं। ये सभी घटक हृदय को स्वस्थ रखने के साथ ही संपूर्ण स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं। आप भी गर्मी के दौरान होने वाली समस्याओं से बचने के लिए कद्दू की सब्जी को अपने दैनिक आहार में शामिल कर सकते हैं।
दोस्तों, खीरा एक प्रकार का सब्जी है। हालांकि सामान्य रूप में इसका उपयोग हम सब्जी बनाने के लिए नहीं करते हैं। खीरा ककड़ी गर्मी के मौसम की एक विशेष सब्जी है। खीरा में पानी की मात्रा सबसे अधिक होती है, जो गर्मी के दिनों में आपको हाइड्रेट रखने में मदद करती है। खीरा ककड़ी में फाइबर और अन्य बहुत से खनिज पदार्थ भी होते हैं। अधिकांश लोग ककड़ी को सलाद के रूप में कच्चा ही खाते हैं। आप भी अपने हल्के नाश्ते व भोजन के साथ खीरा का सेवन कर सकते हैं। शिमला मिर्च का सेवन ज़्यादातर गर्मियों की सब्जियों में किया जाता है। शिमला मिर्च में कैप्साइसिन नामक एक सक्रिय घटक होता है, जो कि एक प्रकार का फाइटोकेमिकल है। इसके कारण ही मिर्च का स्वाद तीखा होता है। यह रसायन चयापचय को बढ़ाने, पाचन में सुधार करने और वजन कम करने में सहायक होता है। इसके अलावा विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट की उच्च मात्रा के कारण यह ग्रीष्मकालीन आहार में इसे शामिल किया जा सकता है। यदि आप गर्मी में खाने वाली सब्जी तलाश रहे हैं तो इसके लिए तोरी एक अच्छा विकल्प हो सकता है। तोरी एक प्रकार की हरी सब्जी है और इसकी तासीर ठंडी होती है, जो आपको गर्मी में भी ठंडा रखने में मदद कर सकती है। तोरी में calcium, copper, iron, potassium, phosphorus और मैग्नीशियम आदि खनिज तत्व पाए जाते हैं, जो आपको सेहतमंद रखने में मदद करते हैं। समर सीजन में तोरी सब्जी का खून साफ करने, ब्लड शुगर और पेट के लिए फायदेमंद होता है। ग्रीन बीन्स का सेवन करना हमारे लिए कई प्रकार से लाभदायक होता है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड और फाइबर होता है, जो गर्मी में होने वाली बीमारियों से बचाने में आपकी मदद करता है। हरे बीन्स में पर्याप्त मात्रा में विटामिन ए, सी और बी सिक्स पाया जाता है, जो गर्मी के सीजन में इम्यून सिस्टम को बेहतर रखने और कोशिकाओं की क्षति को ठीक करने में मदद करता है। पेठा में लगभग छियानवे प्रतिशत तक पानी होता है, जबकि शरीर को हीट स्ट्रोक से बचाकर हाइड्रेट रखने में मदद करता है। पेठा का नियमित सेवन करने से ये हृदय स्वास्थ्य, पाचन, मानसिक स्वास्थ्य, कब्ज आदि समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। इसका सेवन कर स्वस्थ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और आहार फाइबर की अच्छी मात्रा प्राप्त की जा सकती है। अगर आप किडनी स्टोन, अस्थमा और खून साफ न होने की समस्या से परेशान हैं तो गर्मी की सब्जी में पेठे का सेवन जरूर करें।
टमाटर को सब्जी के रूप में उपयोग किया जाता है। गर्मी के प्रभाव को कम करने के लिए आप टमाटर को शामिल कर सकते हैं। शरीर को हाइड्रेट रखने का बेहतरीन तरीका टमाटर हो सकता है, क्योंकि टमाटर में चौरानवे से पचानवे प्रतिशत तक पानी होता है। टमाटर में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन की अच्छी मात्रा होती है। इसके अलावा टमाटर में लाइकोपिन जैसे फायदेमंद फाइटोकेमिकल भी होते हैं, जो बहुत सी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को दूर करने में सहायक होते हैं। इस तरह से आप गर्मी के मौसम में पानी की कमी को रोकने के लिए भोजन के साथ ही सलाद के साथ कच्चे टमाटर का सेवन भी कर सकते हैं। गर्मी और तेज धूप की वजह से आने वाले पसीने और धूल मिट्टी के कारण स्किन पर फोड़े, फुंसी, रैश, फंगल इन्फेक्शन और दाग आदि की समस्या होने लगती है। करेला में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो इन रोगों से बचा सकते हैं। इसके अलावा मधुमेह और हाई बीपी के रोगियों के लिए करेले की सब्जी खाना बहुत ही लाभदायक होता है। लेकिन ध्यान रखें कि करेला गर्म तासीर का होता है, इसलिए आप इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करें। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।